हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो में यहाँ पे बात होने वाले आज के दिन का सबसे इंपॉर्टेंट इवेंट। आप सभी लोगों को पता है HDFC Bank के क्वार्टर थ्री के नंबर्स। यस दोस्तों, क्वार्टर थ्री के नंबर्स यहाँ पे सामने आ चुके हैं, जस्ट अभी अभी आ चुके हैं। डायरेक्टली आप लोगों के सामने पीडीएफ ओपन कर दूंगा एंड वहीं से रीड करके जो मुझे यहाँ पे लगता है ओवरव्यू देख के कि नंबर्स कैसे रहे, मतलब कंपनी ने क्या प्रॉफिट कमाया। एंड हमेशा की तरह कहना चाहूँगा, सिर्फ प्रॉफिट देख के काम नहीं चलने वाला है, हम लोग को एनपीए भी देखने हैं। सो ये सारी बातों को कंसिडर करने के बाद ही हम लोग यहाँ पे डिसीजन लेंगे कि HDFC Bank के नंबर्स कैसे रहे। बट वीडियो के शुरुआत में ही बोल दूँ, नंबर्स अच्छे रहे या फिर बुरे रहे, फिर भी HDFC Bank को ज़्यादातर करके कोई फर्क यहाँ पे नहीं पड़ने वाले। याद रखना दोस्तों, एक नम, खराब नंबर से कभी भी कोई भी बैंक सडनली टूट नहीं जाती है। हाँ, अगर कंपनी में कोई फ्रॉड है, कोई बहुत बड़ा कुछ प्रोविजनिंग वाला हुआ है, जैसे कि येस बैंक में हुआ था कि एक्सपेक्ट कर रहे थे कि अच्छे नंबर्स आएंगे, मतलब प्रॉफिटेबल, मतलब प्रॉफिट दिखेगा, एंड सडनली समझ में आया डेढ़ लाख करोड़ का प्रोविजनिंग दिखा ही नहीं था, जो कि राणा कपूर एंड उनके अंडर के मैनेजमेंट ने छुपा के रखा था। सो ऐसे एक्टिविटी अगर होती है तो क-, अलग स्टोरी है। बट नॉर्मल इसमें मैं बोल दूं तो अगर रिजल्ट कैसे भी रहे, अच्छे रहे तो वेल एंड गुड, नॉर्मल अगर गिरावट भी रहेगी तो भी अगर हम लोग बात करें तो इससे कोई HDFC Bank या फिर जो बड़े-बड़े बैंक्स रहते, स्टॉक्स रहते, उसमें ज़्यादा हम लोग को कोई फर्क पड़ते हुए देखने को नहीं मिलता है। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, डायरेक्टली आ जाते हैं HDFC Bank के रिजल्ट कैसे रहे। बट उसके पहले और एक इंपॉर्टेंट बात कहना चाहूँगा, जैसे कि Stock Market Classes इस चैनल के ऊपर आज सुबह मैंने एक वीडियो अपलोड किया था, जो कि आप लोगों ने जरूर देखा होगा कि सेबी ने कैसे यहाँ पे फ्रॉड पकड़ा है, इससे हम लोग को क्या सीखने को मिलता है। सो ये वीडियो की लिंक ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, जरूर इस वीडियो को भी आप चाहो तो चेकआउट कर सकते हो। सो दोस्तों आप देख सकते हैं, ये देखिए HDFC Bank का ये जो नंबर है वो हमारे सामने यहाँ पे आ चुके हैं। सिक्सटीन जनवरी अभी अभी जस्ट आए हैं आप लोगों के सामने, मैंने तो अभी तक देखा भी नहीं है। हम लोग ऊपर ऊपर से यहाँ पे एक ओवरव्यू करेंगे। तो सबसे पहले अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो यहाँ पे रुपीज़ इन लैक्स में लिखे हुए हैं, ओके, ये लैक्स की फिगर से मैं डायरेक्टली उसके आगे कोई लैक्स विक्स नहीं लगाऊंगा, हम लोग नंबर्स की बात करेंगे, उससे अंदाज़ा आ जाएगा। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं, क्या देखना है हम लोगों को कि कॉलम्स, ये है ट्वेंटी ट्वेंटी मतलब इस वक्त के रिजल्ट, सितंबर मतलब ये पिछले क्वार्टर के रिजल्ट, एंड अगर उन्नीस की बात करें मतलब ये भी है क्वार्टर थ्री के result but year on year basis. तो चलिए दोस्तों यहाँ पे देख लेते हैं कि कंपनी के नंबर्स कैसे रहे। सबसे पहले इंटरेस्ट अर्न, जो कि कंपनी का मेन बिजनेस है, बैंक का मेन बिजनेस है। सो सब कुछ इंटरेस्ट अर्न की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे फिलहाल तो हम लोग को शुरुआत में यहाँ पे देखने को मिल रहा है थ्री हंड्रेड की, इसमें ऑब्वियसली मैं मल्टीपल्स की बात करूंगा, थ्री हंड्रेड जो कि लास्ट टाइम था टू नाइन्टी नाइन। सो हम लोग कह सकते हैं बहुत ही अच्छी तरीके से टू नाइन्टी नाइन से लेकर three hundred quarter on quarter jump देखने को मिल रही है। And year on year basis भी बात करें तो ये ट्वेंटी नाइन के ही इसमें था, मतलब टू नाइन्टी थ्री था, जो कि अभी थ्री हंड्रेड के इसमें हम लोग को देखने को मिल रहा है।
सो ये 200 300 में बात करो, अगर आप उसको पूरा डिटेल में पढ़ना चाहते हो तो ये 30 लाख, यस दोस्तों 30 लाख रुपीज इन लैक्स एंड उसके ऊपर और पाँच जीरो जीरो, क्योंकि ये भी फिगर्स लैक्स में है। सो ये 30 लैक्स था लास्ट टाइम 29 एंड उसके पहले भी 29 के ही रेंज में। सो हम लोग इंटरेस्ट अर्न तो बोल सकते हैं बहुत ही अच्छी तरीके से, जो कि बैंक का कोर बिजनेस है। उसके साथ साथ बैंक ने अदर भी इनकम यहाँ पे कमाए। सो टोटल इनकम की अगर हम लोग बात करें तो thirty seven lakh fifty two thousand two hundred and ninety two है, जो कि लास्ट क्वार्टर में थर्टी सिक्स लैक्स था, तो अच्छा खासा जंप देखने को मिल रहा है। एंड उसके पहले ईयर ऑन ईयर बेसिस भी थर्टी सिक्स लैक्स था, जो कि अभी थर्टी सेवन लैक्स से भी ऊपर, मतलब thirty seven lakh and fifty thousand से भी ऊपर देखने को मिल रहा है। सो एक बात तो यहाँ पे शुरुआत में मैं बोलना चाहूँगा कि बैंक की जो इनकम है, कि कमाई का ये, वो उसमें कोई भी यहाँ पे हम लोग को डैमेज देखने को नहीं मिल रहा है। बैंक अच्छी तरीके से इनकम यहाँ पे जनरेट कर रही है। बट आप सभी लोगों को पता है सिर्फ इनकम देके काम नहीं चलता है, उसी के साथ साथ एक्सपेंस खर्चे भी देखने पड़ेंगे, कोई एडजस्टमेंट है वो भी देखना पड़ेगा। तो चलिए थोड़ा सा आगे यहाँ पे आ जाते हैं। सो इनकम के बाद इन, आप देख सकते हैं इंटरेस्ट इनकम के साथ साथ आपको इंटरेस्ट एक्सपेंसेस भी देखने को मिलेगा। अभी इंटरेस्ट एक्सपेंस मतलब हम लोग कह सकते हैं कि जो बैंक आपके थ्रू डिपॉजिट लेती है उसके ऊपर भी जो ब्याज देना पड़ता है वो भी एक्सपेंसेस फॉर्म में ही देखने को मिलता है। एंड बहुत सारे फैक्टर्स इसमें आ जाते हैं। सो हम लोग इंडिविजुअल चीज़ें तो नहीं देखेंगे, एम्प्लॉय कॉस्ट भी है, अदर ऑपरेटिंग एक्सपेंस है, सब कुछ कट करने के बाद दोस्तों जो टोटल खर्चा अगर आप लोग देखेंगे बाईस lakh thirty three thousand six ninety हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रहा है, जो कि हम पिछले टाइम अगर हम लोग देखेंगे ट्वेंटी टू लाख के ही रेंज में था एंड उसके पहले ट्वेंटी थ्री था। मतलब ईयर ऑन ईयर बेसिस की बात करें सो एक और एक अच्छी चीज़ देखने को मिल रही है कि ईयर ऑन ईयर बेसिस आप देख सकते हैं खर्चा यहाँ पे एक्सपेंस कम होते हुए नजर आ रहा है, स्लाइटली है बट कम तो जरूर है। सो मतलब डबल मुनाफा, डबल मुनाफा मतलब कंपनी की इनकम भी बढ़ गए और इनकम कम कैसे होती है, एक्सपेंस अगर बढ़ता है तो, बट एक्सपेंस भी कच मतलब खर्चा कम करने के बाद मतलब हम लोग कह सकते हैं कि प्रॉफिट और भी हम लोग को ऊपर यहाँ पे देखने को मिल सकता है। सो दोस्तों ये सब कुछ एडजस्टमेंट हो जाने के बाद मतलब इनकम माइनस एक्सपेंडिचर आप लोग देख सकते हैं, जो कल मैंने वीडियो बनाया था आखिरी वाला, आप लोगों ने देखा होगा कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज रहेंगी operating profit before provision and contingency. ये जो बैंक का मेन अभी तक की जो कमाई है वो हम लोग बोलेंगे। इसके बाद सारे एडजस्टमेंट शुरू हो जाते हैं कि मतलब बोलते हैं ना एस्टिमेशंस के ऊपर सारी चीज़ें शुरू हो जाती है कि हम लोगों को लगता है कि इतना पैसा नहीं आएगा तो इतना प्रोविजनिंग करना पड़ेगा एंड ऑल that. But ये जो अभी तक का जो नंबर है, ये वाला जो नंबर मैं अंडरलाइन करके बता रहा हूँ, ये बैंक का मेन नंबर है, मतलब जितना कमाया जितना एक्सपेंस किया ये मेन नंबर है। इसके बाद एडजस्टमेंट्स आते हैं। सो अगर हम लोग बात करें कि कैसा रहा कंपनी का परफॉर्मेंस, सो हम लोग कह सकते हैं पंद्रह लाख अठारह हज़ार छः सौ दो रुपीज़ इन लैक्स का यहाँ पे कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। ऑपरेटिंग मतलब मेन ऑपरेशन, जो बैंक का लेन देन करके जो सब कुछ मेन प्रॉफिट है उसका ही अगर हम लोग बात करें, जो कि लास्ट टाइम thirteen lakh eighty one था। सो पंद्रह लाख मतलब क्वार्टर ऑन क्वार्टर बहुत ही शानदार जंप है, एटलीस्ट मुझे तो अच्छा लगा। And year on year basis देखेंगे तो दोस्तों उससे भी बढ़िया, क्योंकि ईयर ऑन ईयर बेसिस से लगभग था तेरह लाख के ही आसपास आप पकड़ के चल सकते हो, ट्वेल्व नाइन्टी फोर था। सो जो कि अभी फिफ्टीन लैक्स में हम लोग को देखने को मिल रहा है। सो मेरी तरफ से मैं कहना चाहूँगा, देखिए मैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू से बात करना पसंद करता हूँ कि ये नंबर्स मुझे ऑपरेटिंग प्रॉफिट वाले बहुत ही मतलब फाइव स्टार भी आप लोग यहाँ पे बोल सकते हो। अभी इसके बाद कहानी चेंज हो सकती है क्योंकि अभी प्रोविजनिंग आई गई, सब कुछ चीज़ें आई गई, तो चलिए देख लेते हैं यहाँ पे। बट मैं इतना कह सकता हूँ कि बैंक ने परफॉर्मेंस बहुत शानदार दिया। एंड यहाँ तक ही देख के मैं एक बात ज़रूर कहूँगा कि जिनके पास भी ये बैंक का स्टॉक रहेगा एज ए इन्वेस्टमेंट, उनको मैं ज़रूर यह पे बोलना चाहूँगा कि हरी झंडी ग्रीन, यस, आप ज़रूर कंटिन्यू कर सकते हो। देखिए एनपीए का एडजस्टमेंट अलग हो सकता है क्योंकि इस वक्त की सिचुएशन अलग थी, राइट। बट हम लोगों का मेन कंसर्न ही यही था कि क्या ऑपरेटिंग प्रॉफिट हैम्पर्ड नहीं होना चाहिए, जो कि बैंक का मेन परफॉर्मेंस है, राइट। तो वो नहीं हैम्पर्ड हुआ है ना, तो आप लोग ग्रीन झंडी यहाँ पे ले सकते हो। अगर आप मेरे प्रीवियस रिजल्ट्स देखोगे इसके पहले बैंकिंग वाले, तो वहाँ पे मैं ग्रीन झंडी कब बोलता था, जब हम लोग सारा डेटा नीचे तक देते थे। बट इस वक्त की कहानी थोड़ी और हो सकती है, इसलिए मैंने यही से आप लोगों को ये चीज़ें बोल दी है। एंड वैसे भी अगर नंबर नीचे भी रहते ना, फिर भी मैं आपको यही बोलता, क्योंकि इससे कोई ख़राब परफॉर्मेंस दर्ज नहीं होता है, ये अच्छी बैंक है। तो चलिए थोड़ा सा हम लोग अभी देख लेते हैं, थोड़ा सा टफ सिचुएशन में आते हैं, जो कि प्रोविजनिंग आप देख सकते हैं प्रोविजनिंग शुरू हो चुकी है। तो कितना प्रोविजनिंग किया है नॉर्मली देखने को मिल रहा है, कोई बड़ा प्रोविजनिंग तो नहीं है। हाँ, ईयर ऑन ईयर बेसिस जरूर बढ़ा है, जो कि आप लोग देख सकते हो, लगभग three lakh forty one four one three rupees in lakhs का प्रोविजनिंग है, जो कि लास्ट टाइम थ्री लाख के ही आस, मतलब सेम रेंज ही है, तो छोटा बहुत हम लोग बोल सकते हैं फिफ्टी थाउजेंड के अराउंड रुपीज इन लैक्स का डिफरेंस देखने को मिल रहा है। बट पिछले क्वार्टर से तो प्रोविजनिंग यहाँ पे कम नजर जरूर आ रही है। सो दोस्तों प्रोविजनिंग भी अगर ठीक ठाक नजर आ रही है तो हम लोग कह सकते हैं कि आगे के नंबर्स भी बहुत ही अच्छे रहेंगे। एक्सेप्शनल आइटम का कोई भी एडजस्टमेंट नहीं है, आप यहाँ पे देख सकते हो। तो सब कुछ अगर मैं यहाँ पे बोल दूँ, profit ordinary activity before tax, tax देने के बाद सब कुछ कट करने के बाद फाइनल जो प्रॉफिट हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रहा है स्टैंड अलोन बैलेंस ये रिजल्ट का, so net profit for the period. So यहाँ पे मैं सर्कल करना चाहूँगा, ये देखिए ये है प्रॉफिट, अच्छे से सर्कल कर लेता हूँ, ये वाला बॉक्स कर लेता हूँ, कितना है आठ लाख पचहत्तर हज़ार आठ सौ उनतीस, यस ऑब्वियसली रुपीज इन लैक्स है और पाँच जीरो, ये है कंपनी का इस वक्त का प्रॉफिट सब कुछ एडजस्टमेंट करने के बाद, जो कि लास्ट टाइम था पचहत्तर, मतलब seven lakh fifty one three one one. So हम लोग कह सकते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस्ट, बहुत ही अच्छी तरीके से जंप है। And year on year basis देखेंगे तो और भी ज़बरदस्त, seven forty one six forty eight से लेके एट सेवेंटी फाइव। तो दोस्तों ईयर ऑन ईयर बेसिस भी बहुत ही शानदार, मतलब जो मैंने ग्रीन झंडी दिखाई थी, मुझे ऐसा नहीं लग रहा है कि कोई अभी हिचकिचाहट होनी चाहिए फाइनल प्रॉफिट देख के भी कि बैंक का परफॉर्मेंस बहुत ही शानदार यहाँ पे नजर आ रहा है स्टैंड अलोन बेसिस के ऊपर। सो ये तो हो गई प्रॉफिट की बात। आप सभी लोगों को पता है, मैं हमेशा बताता हूँ बैंकिंग के जो नंबर्स रहते हैं थोड़े से अलग होते हैं बाकी लोगों के, क्यों? क्योंकि ये तो प्रॉफिट की बात होगी, अच्छी बात है, बहुत ही अच्छी बात है, बट एनपीए तो देखना है कि यहाँ पे नॉन परफॉर्मिंग असेट क्या, इसकी हालत क्या है। तो एक बार थोड़ा सा नीचे हम लोग जाते हैं, हालांकि जो एक्चुअल एनपीए रहेंगे हम लोग को फ्यूचर में और ख़राब भी देखने को यहाँ पे मिल सकते हैं। तो इस वक्त के एनपीए यहाँ पे देख लेते हैं, ज़्यादा क्या परफॉर्मेंस है कि नहीं। तो ग्रॉस एनपीए आप कह सकते हैं, ये देखिए कितना है, eight lakh eighty two thousand five fifty six, ठीक है, जो कि लास्ट टाइम था इलेवन लाख के इसमें, और उसके पहले तो thirteen lakhs, so eleven lakh thirteen lakh previous इसमें था, जो कि अभी एट लैक्स की इसमें देखने को मिल रहा है। चलो नाइन लैक्स पकड़ लेते हैं, एट एटी टू है करके। सो ग्रॉस एनपीए में भी हम लोग यहाँ पे बात करें तो ज़्यादा जंप फिलहाल तो यहाँ पे नज़र नहीं आ रही है, ठीक है। नेट एनपीए की बात करें तो एडजस्टमेंट के बाद हम लोग कह सकते हैं फिलहाल एक लाख देखने को मिल रहा है, जो कि last time one lakh seventy five था एंड उसके पहले तो चार लाख था। सो हम लोग जरूर कह सकते हैं कि यहाँ पे एनपीएज में हम लोग को गिरावट देखने को मिल रही है, बट आप सभी लोगों को पता है बीच में बहुत कुछ हम लोग को इश्यूज भी देखने को मिले थे। सो ओवरऑल अगर हम लोग यहाँ पे बात करें जो एनपीए का परसेंटेज में अगर आप लोग बात करना चाहते हो तो देख लेना, यहाँ पे जो ग्रॉस है पॉइंट एट वन परसेंट है, जो कि लास्ट टाइम वन परसेंट के ऊपर था and year on year basis तो डेढ़ परसेंट के करीब था एंड नेट एनपीए भी सेम प्रोपोर्शनेट में देखने को मिल रहे हैं। सो दोस्तों कहानी एक ही बोलना चाहूँगा कि कंपनी के नंबर्स मुझे तो अच्छे लगे, लॉन्ग टर्म के लिए आप लोग होल्ड कर सकते हो, ऐसा मुझे यहाँ पे पर्सनली लगता है, बाकी आपकी मर्जी। मैं शॉर्ट टर्म की कोई भी बात नहीं करना चाहूँगा कि आने वाले दो दिन में क्या ये अच्छा करेगा नहीं करेगा। टीसीएस ने अच्छे नंबर दिखाने के बावजूद वो नीचे गया था, बाद में हम लोग को दो से तीन दिन के बाद वापस जंप दिखाई। विप्रो, टीसीएस, उसी के साथ साथ इन्फोसिस, इनके नंबर्स भी मैंने आप लोगों को बताए बहुत अच्छे, उसके बावजूद वो स्टॉक नीचे गए। आपको क्या लगता है वो खराब हो गए? बिल्कुल भी नहीं, वो लॉन्ग टर्म के लिए जर्नी की मैं बात कर रहा हूँ। अगर आप एक इन्वेस्टर हो तो इन्वेस्टर के हिसाब से मुझे ऐसा लगता है कि नंबर्स बहुत ही अच्छे खासे नज़र यहाँ पे आ रहे हैं। सो दोस्तों ये तो चीज़ हम लोगों ने देख ली, उसी के साथ साथ सेगमेंट रेवेन्यू भी देख लेते हैं कि इनकम जो हुई है treasury, retail banking, right, wholesale banking, मतलब कहाँ से पैसा अच्छा खासा डेवलप हो रहा है। सो ट्रेजरी का परफॉर्मेंस अच्छा चल रहा है। जो रिटेल बैंकिंग की अगर हम लोग बात करें सो रिटेल बैंकिंग भी नंबर वाइज तो अच्छा है, बट और यहाँ पे बढ़ना चाहिए, हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं ठीक ठाक, मतलब quarter on quarter year on year basis भी अच्छा है। होलसेल बैंकिंग की अगर हम लोग बात करें तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर अच्छा है, ईयर ऑन ईयर बेसिस गिरावट नजर आ रही है एंड बाकी के ऑपरेशन की भी बात करें तो ठीक ठाक परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है। सो दोस्तों हम लोग देख लेते हैं कि बैंक का परफॉर्मेंस कैसे रहा बाकी के इसमें, जो कि आप सभी लोगों को पता है किससे related, net interest income. Yes दोस्तों, नेट इंटरेस्ट इनकम की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें अदर इनकम को जोड़ के, सो लास्ट टाइम था twenty thousand eight forty two point two crore, जो कि इस वक्त ग्रो होके हो चुका है कितना, twenty three thousand seven hundred and sixty crore. So हम लोग जरूर कह सकते हैं बहुत ही अच्छा खासा जंप हम लोगों को यहाँ पे नेट इंटरेस्ट इनकम में भी, मतलब अदर इनकम को जोड़ के भी देखने को यहाँ पे मिल रहा है। पर आप सभी लोगों को पता है ये कैसा था, net interest income plus other income. So ये तो फॉर्मेलिटी होगी, हम लोगों को चाहिए ऐसा इनकम जो कि प्योर इनकम एंड एक्सपेंडिचर वाला हो। सो आप नीचे देख सकते हैं नेट इंटरेस्ट इनकम कौन सा वाला, interest on less interest expenses, मतलब ये वही लोन देने की देने की जो बात होती है एंड डिपॉजिट लेने की देने की जो बात होती है उसके वाला जो इनकम है वो अगर हम लोग बात करें तो वो भी ग्रो हो चुका है दोस्तों पंद्रह परसेंट से भी ऊपर, फिफ्टीन पॉइंट वन परसेंट। सो हम लोग जरूर कह सकते हैं बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस फिलहाल हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। सो दोस्तों यही कहना चाहूँगा, ये बाकी की चीज़ें आप लोग यहाँ पे पढ़ सकते हो, बहुत लंबे रिजल्ट्स रहते हैं, बट जो मैंने आप लोगों को बताया था ओवरव्यू देने के लिए, तो मुझे तो हमेशा की तरह मैं जैसे आप लोगों को बोलता हूँ कि यस आप चाहो तो यहाँ पे कंटिन्यू कर सकते हैं। इसका अर्थ ये मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि तीन से चार दिन में ही आप लोग लखपति करोड़पति बन जाओगे। हमारा जो मोटिव रहता है कि किसी भी स्टॉक में अगर आप एंटर करते हो एज ए इन्वेस्टर, तो ये चीज़ें देखने के बाद आपको डिसीजन लेना होता है। तो मुझे ऐसा कोई भी गड़बड़ी नज़र नहीं आई, बहुत ही अच्छे नंबर्स मुझे लगे एंड वो नंबर्स लॉन्ग टर्म के लिए मैं कह रहा हूँ। मुझे बिल्कुल नहीं पता शॉर्ट टर्म में कुछ भी हो सकता है, बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स भी आप लोगों को यही बताते हैं, शॉर्ट टर्म की कोई गारंटी नहीं होती है, कुछ भी हो सकता है। अभी चौबीस घंटे में बाजार खुलने के लिए, मतलब चौबीस घंटे एग्जैक्टली तो नहीं बोल सकते, मतलब बहुत टाइम है, बट कुछ भी हो सकता है। तभी चौबीस घंटे क्या फोर्टी एट आवर्स आप ऐसे भी बोल सकते हो। बताने का मकसद क्या है, एक ही कि लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप लोग यहाँ पे HDFC bank में इन्वेस्टेड हो तो ये रिजल्ट देख के मेरी तरफ से तो मुझे ऐसा लगता है कि रिजल्ट बहुत ही शानदार है एंड आप कंटिन्यू कर सकते हो। बाजार में वॉलेटिलिटी बनी रहेगी, बहुत सारी चीज़ें सामने आती रहेगी, बट ये नंबर वन बैंक है प्राइवेट सेक्टर का ऑब्वियसली अगर हम लोग बात करें, एंड जिस तरीके के नंबर्स उन्होंने पेश किए मुझे उसमें कोई भी एज सच कोई खराबी नज़र नहीं आई लॉन्ग टर्म के हिसाब से। तो शॉर्ट टर्म में कुछ भी चीज़ें हो सकती है। एंड एक और एक बात इंपॉर्टेंट चीज़ कि हंड्रेड परसेंट परफेक्शन नहीं मिलेगा, मतलब आपको लगता है कि सब कुछ ठीक रहेगा, ऐसा कभी सपने में भी नहीं होगा। आप कौन से भी कंपनी का रिजल्ट निकालो, आपको किधर ना किधर थोड़ा बहुत मतलब बोलते हैं ना खोट तो मिलेगी आप लोगों को। बट अगर हम लोग ओवरव्यू अगर करें मैक्सिमम पॉइंट्स को देख के, तो एक बात ज़रूर है कि लंबी अवधि के लिए आप लोग कंटिन्यू यहाँ पे रह सकते हो। एंड अगर गिरावट होती है तो अगर आप चाहो तो buy and dips as usual apply करके स्लोली स्लोली स्टेडी स्टेडी यहाँ पे छोटा छोटा क्वांटिटी ऐड करके ज़रूर लंबी अवधि के लिए आगे इसमें कंटिन्यू करोगे तो अच्छा खासा प्रॉफिट ज़रूर जनरेट हो सकता है। सो HDFC Bank की बात करें तो आप देख सकते हैं फोर्टीन हंड्रेड सिक्सटी सेवन के लेवल पे देखने को मिल रहा है। एंड जैसे मैंने आप लोगों को कल भी दिखाया था, अगर आप इसका चार्ट पैटर्न भी देखो कि कहाँ पे ये बिल्कुल अपने ऑल टाइम हाई पे है। सो हंड्रेड परसेंट तो रिजल्ट आपको कभी मिलेंगे नहीं। तो बाजार कुछ भी चीज़ों को पकड़ के नेगेटिव रिएक्ट करता है तो मुझे ऐसा नहीं लगता कि आप लोगों ने डरना चाहिए, राइट, क्योंकि इससे पहले भी ऐसी बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे हो चुकी है। सो अगर मैं बात करूँ तो ये देख लेना, इसके पहले ये जो क्या है प्रीवियस, समझ में आ रहा है ये प्रीवियस क्या है, पिछले तीन क्वार्टर के एस्टिमेट्स देखोगे तो कुछ भी नहीं, सब कुछ मिस हुआ था, बट स्टिल बैंक कहाँ पे टॉप पे है ना। तो इन्वेस्टर के लिए कभी भी ये चीज़ें मायने मतलब बोलते हैं ना नुकसान यहाँ पे नहीं होता है, जो कि मैं हमेशा आप लोगों को यहाँ पे बताना चाह रहा था। सो रिजल्ट के पहले अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो एक बार देख लेते हैं पंद्रह तारीख को यहाँ पे क्या स्थिति थी। सो thirty nine to forty percent के आसपास डिलीवरीज हम लोग को देखने को मिली है। सो ओवरऑल ये कहना चाहूँगा दोस्तों, वीडियो को क्लोज करने से पहले अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो तो मुझे ऐसा लगता है कि रिजल्ट में आप लोगों को कंटिन्यू करना, मतलब देखने के बाद आप लोगों ने ज़रूर यहाँ पे कंटिन्यू करना चाहिए, इतना ही मैं आपको कह सकता हूँ। सो आई आशा करता हूँ अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।